नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप news four nation पर हैं। इस वक्त की बड़ी खबर है बिहार से, जहां पर वरिष्ठ नेता नौ बार विधायक रहे ramai ram का निधन हो गया है। ramai ram patna के मेदांता अस्पताल में भर्ती थे, जहां पर उनका इलाज चल रहा था। अचानक से उनके निधन से बिहार भर में शोक की लहर दौड़ पड़ी है। बता दें कि तेजस्वी यादव समेत तमाम जो बड़े नेता हैं वो लगातार उनके इस दुखद निधन पर, जो असामयिक निधन है, उस पर दुख व्यक्त कर रहे हैं। बड़ी बात यह है कि ramai ram पिछले जो अंतिम बार सुर्खियों में उस वक्त आए जब वो अपनी बेटी को बोचहां उपचुनाव, जो कि उनकी अपनी सीट मानी जाती थी, वहां पर चुनाव लड़वाना चाहते थे। वहां पर वो आर जे डी का टिकट चाहते थे, लेकिन उनको टिकट नहीं मिला और उसके बाद वो वो जो है मुकेश सहनी के वी आई पी पार्टी के साथ हुए, जहां से उनकी बेटी ने चुनाव लड़ा और जहां पर उनको करारी हार का सामना करना पड़ा। बता दें कि तेजस्वी यादव ने इस मौके पर लिखा है कि वरिष्ठ समाजवादी नेता, पूर्व मंत्री और नौ बार विधायक रहे आदरणीय ramai ram जी के निधन का दुखद समाचार प्राप्त हुआ है। वो एक कर्मठ और समर्पित राजनेता एवं सामाजिक कार्यकर्ता थे। ईश्वर से प्रार्थना है कि दिवंगत आत्मा को शांति एवं परिवार को दुख सहने की शक्ति प्रदान करें। आपको बता दें कि पूर्व मंत्री ramai ram का निधन patna के मेदांता अस्पताल में हुआ है, जहां पर उन्होंने अंतिम सांस ली है। लालू और नीतीश सरकार में ये मंत्री रहे हैं। बड़ी बात यह है कि बोचहां सीट से ये नौ बार चुन करके विधायक जो है बनते रहे लगातार। जो है ramai ram की अगर बात करें तो ramai ram बिहार के उन गिने चुने विधायकों में से एक थे जो कि लगातार अजेय माने जाते रहे। बता दें कि बोचहां उपचुनाव जो कि मुजफ्फरपुर जिले में पड़ता है, वहां पर जो है बारह अप्रैल को जो है वो चुनाव हुए थे और उस दौरान वहां पर ramai ram जो है वहां से अपनी बेटी के लिए जो है टिकट चाह रहे थे आर जे डी से, लेकिन अचानक से आर जे डी में आ, आ, जो है वी आई पी पार्टी छोड़कर के आए प्रत्याशी ने जिस तरीके से एंट्री मारी, उसके बाद ramai ram का टिकट कट गया था। उसके बाद ramai ram अपनी बेटी के साथ मुकेश सहनी के पास पहुंचे थे और मुकेश सहनी की पार्टी से उनकी बेटी ने चुनाव लड़ा था। आपको बता दें कि ramai ram किसी भी दल में रहे हों, लेकिन हर पार्टी ने उन पर भरोसा जताया और लगातार बोचहां सीट से वो जीतते रहे। उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार पंद्रह तक सरकार किसी की भी रही हो, लेकिन मंत्री पद पर रहे ramai ram को आखिर बार जो है दो हज़ार पंद्रह विधानसभा चुनाव में जो है हार का सामना करना पड़ा था, जब वहां पर जो है निर्दलीय प्रत्याशी बेबी कुमारी ने उनको हरा दिया था। बता दें कि नौ बार वो जो है इस सीट से, यानी कि जो बोचहां सीट थी वहां से विधायक रहे। लगातार जो है आर जे डी की बात करें तो तीन बार आर जे डी के टिकट से, एक बार जदयू के टिकट से, दो बार जनता दल के टिकट से जो है ये चुनाव जीतते रहे। इसके अलावा तीन अन्य दलों के प्रत्याशी के रूप में भी विधानसभा का जो है वो चुनाव उन्होंने जीता। साल दो हज़ार पंद्रह में उनको जो है हार का सामना करना पड़ा था। बता दें कि मुसाफिर पासवान के निधन के बाद इस सीट पर उपचुनाव हुए और वहां पर जब आर जे डी जो है मुसाफिर पासवान के बेटे को टिकट दिया आर जे डी की तरफ से, तब ramai ram जो है वो भड़क गए थे और ramai ram ने वी आई पी पार्टी ज्वाइन कर ली थी। ramai ram बीमार चल रहे थे और अचानक से ramai ram के इस निधन के बाद जो है बिहार की राजनीति में एक शून्य खड़ा हो गया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।